सो हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल सबके। I hope each and every one of you is doing absolutely well. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं topic 3.5 of chapter plant kingdom, that is angiosperms. Angiosperms आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि फ्लावरिंग प्लांट भी कहलाते हैं। अब फ्लावरिंग प्लांट क्यों कहलाते हैं, उसके पीछे का सिंपल सा रीजन तो यही है कि इनके अंदर आपको फ्लावर्स देखने को मिलते हैं। यानी किसी भी प्लांट में अगर आपको फ्लावर देखने को मिला तो वो बाय डिफॉल्ट ही एंजियोस्पर्म होगा। इस बात को आप लोग अपने दिमाग में डाल लीजिए। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, स्पर्मा का मतलब होता है सीड्स। ओके, तो जिम्नोस्पर्म्स में जिम्नो का मतलब था नेकेड और स्पर्मा का मतलब था सीड। यहां पर एंजियोस्पर्म में स्पर्मा का मतलब भी सीड ही है, लेकिन they are the covered seeds, right. तो जिम्नोस्पर्म से भी ज्यादा एडवांस होते हैं ये, क्योंकि इनके अंदर कवर्ड सीड्स होते हैं और सीड के ऊपर का कवर क्या कहलाता है, फ्रूट कहलाता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि फ्रूट और फ्लावर यानी फल और फूल यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। जैसे अगर आप आम खा रहे हो तो आम का जो सीड है, आम की जो गुठली है वो अंदर है, उसके ऊपर का जो कवर है वो क्या है, वो आपका फ्रूट है। तो seed is covered, it means that the fruit is present as well as the flowers are also present. Okay, तो यहां पर आपको फ्लावर्स के अंदर पाए जाने वाले सेक्स ऑर्गन्स को डिटेल में पढ़ना है। इसके अलावा आपको एक ऐसी चीज जो सिर्फ एंजियोस्पर्म में ही देखने को मिलती है उसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, that is called as double fertilization. ये डबल फर्टिलाइजेशन वाला जो टॉपिक है ये आपको sexual reproduction in flowering plants में भी पढ़ाया जाता है। तो मैं कोशिश करूंगा कि जब ये टॉपिक खत्म हो जाएगा या जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो मैं sexual reproduction in flowering plant का भी डबल फर्टिलाइजेशन यहाँ पे क्रैक करता हुआ चलूं, जिससे वो चैप्टर भी हमारा थोड़ा सा कंप्लीट हो जाए, because they are entirely related topics. आज मैं आपको जो पढ़ाऊंगा उस बेसिस पर आप आसानी से समझ सकते हैं sexual reproduction in flowering plants वाले टॉपिक को भी। दोस्तों, जिन लोगों को नहीं पता है कि हमारे पेड कोर्सेज भी चलते हैं हमारे एप्लीकेशन के ऊपर, उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स डाल दिए हैं। आप चाहें तो फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का अलग-अलग भी कोर्स ले सकते हैं, अकेली टेस्ट सीरीज भी परचेज कर सकते हैं और आप एक कंबाइंड कोर्स भी ले सकते हैं जिसके साथ आपको टेस्ट सीरीज भी फ्री मिलेंगी, DPPs, PPTs, PDF, video lectures, PYQs, exemplars, जितनी भी चीजें आपको चाहिए रहती हैं अपने NEET एग्जाम को फोड़ने के लिए, वो सारी की चीजें ऑलरेडी एक अलाइंड फॉर्मेट में आपको मिलती हैं हमारे कोर्सेज के अंदर। तो प्लीज मेक श्योर कि हमारे पेड कोर्सेज को आप लोग एक बार चेक जरूर करें, हमारी एप्लीकेशन को आप एक बार इंस्टॉल जरूर करें। वहां पर काफी सारे क्वेश्चन बैंक्स भी हैं जो 10 रुपए के प्राइस से स्टार्ट हो जाते हैं, तो आप एटलीस्ट उन्हें परचेज कर सकते हैं। So let's proceed forward and let's talk about angiosperm. जैसा कि हमने कहा, एंजियोस्पर्म के अंदर स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम फ्लावर्स कहते हैं। That's why angiosperms are also called as flowering plants. Angiosperm जो है, यहाँ पर सीड जो है ये आपके फ्रूट से एनक्लोज्ड होंगे, एंड that's why हम कह सकते हैं कि फ्रूट्स यहाँ पर प्रेजेंट होंगे पहली बार और सीड जो है उसको कवर कर रहे होंगे आपके फ्रूट्स। ये वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट्स में पाए जाते हैं, अलग-अलग जगह पर पाए जाते हैं क्योंकि they are very adaptive in nature.
They are very adaptive in nature. क्यों? क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर मैक्सिमम केसेस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को प्रेफर किया जाता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को प्रेफर किया जाता है। क्यों? क्योंकि Angiosperms आर Flowering Plants, तो यहाँ पर फ्लावर होते हैं, फ्लावर में आपको मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स आसानी से मिल जाते हैं। तो यूजुअली ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिप्रोड्यूस करते हैं। असेक्सुअल भी हो सकता है लेकिन काफी कम, और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज्यादा दिखाएगा, ज्यादा अच्छे तरीके से वेरिएशंस उसके अंदर इनकॉर्पोरेट होंगी, और जितनी बेहतर तरीके से वेरिएशंस आएंगी किसी भी पर्टिकुलर प्लांट के अंदर, वो ज्यादा अलग-अलग जगहों पर अपने आप को परपेचुएट करवा पाएगा, अपने आप को रिप्रोड्यूस करवा पाएगा और अलग-अलग दूर दराज के इलाकों में भी फैल पाएगा। तो ये काफी भिन्न-भिन्न प्रकार के हैबिटेट्स के अंदर पाए जाते हैं। जो स्मॉलेस्ट आपका फ्लावर होता है वो आपका वोलफिया होता है, जबकि आपका जो टॉल ट्री है जैसे कि यूकेलिप्टस, जिसे सफेदे का पेड़ भी कहा जाता है, जो 100 मीटर की लंबाई तक का भी आपको देखने को मिलता है, रोड के दोनों ओर उगे रहते हैं नॉर्दर्न स्टेट्स में ज्यादातर। तो ये जो आपके फ्लावर्स हैं इनका साइज बहुत छोटा भी हो सकता है Flowering Plants का, और काफी बड़ा भी हो सकता है 100 मीटर तक का। तो काफी अच्छी खासी आपकी हाइट और साइज की रेंज भी यहाँ पर देखने को मिलती है। फिर काफी जो Angiosperms होते हैं इनकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या होती है कि इनसे हमें खाने पीने के लिए फल मिलते हैं, जाहिर सी बात है भाई फ्रूट्स तो यहीं पे है। इसके अलावा फॉडर यानी कि गाय भैंसों को, जानवरों को चराने का जो, अ, बेसिकली चारा है वो भी हमें यहाँ से मिलता है। फ्यूल आपको यहाँ से मिल सकता है, काफ़ी सारी मेडिसिन आपको यहाँ पर मिल सकती हैं, और भी काफी, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप मार्केटाइज कर सकते हैं, वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। और इन्हें दो क्लासेस में डिवाइड किया जाता है, जिनको आप बोलते हैं डायकॉट और मोनोकॉट। डायकॉट में डाय का मतलब क्या है? डाय का मतलब है टू, और कॉट का मतलब क्या है? कॉटिलिडन्स, यानी यहाँ पर दो कॉटिलिडन्स आपको देखने को मिलेंगे। और मोनोकॉट में मोनो का मतलब होता है वन, यानी कि एक कॉटिलिडन आपको देखने को मिलेगा। तो मोनोकॉट और डायकॉट में मेन फर्क क्या है कि डायकॉट में दो कॉटिलिडन होंगे, जबकि मोनोकॉट में सिर्फ और सिर्फ एक कॉटिलिडन होगा। काफी सारे ऐसे प्लांट्स हैं जिनको आप अलग-अलग प्रकार से इस्तेमाल करते हो, जैसे एलोवेरा है तो उसको खाने के लिए भी इस्तेमाल करते हो, राइट। अलग-अलग जगहों पर you know aloe vera का you know थोड़ा सा जो एक्सट्रैक्ट है, जो जेल है, उससे हलवा तैयार किया जाता है, जो कि हार्ट पेशेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। देन एलोवेरा को आप जूसेस में भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप अपने फेस पर you know scrub करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो काफ़ी सारे फेस वॉशेस में, काफ़ी सारे कॉस्मेटिक्स में भी उसका इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी सारे ऐसे फूल हैं जिनको आप ऑर्नामेंट्स के तौर पे अपने घर में लगा सकते हो। तो मैंने भी अपने घर में जैसे फूल उगा रखे हैं, तो you know ये सारे क्या हैं आपके Angiosperms हैं। तो इनकी जो वैरायटीज हैं वो भी काफ़ी सारी हैं, इनकी साइज रेंज भी बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, ये अलग-अलग जगहों पर पाए जाते हैं और अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल भी किए जा सकते हैं, इनके फायदे भी काफ़ी सारे होते हैं। अब मोनोकॉट और डायकॉट में मेन फर्क क्या है? अब डायकॉट जो है मेन तो इसमें यही है कि डाय का मतलब दो, तो इसमें दो कॉटिलिडन पाए जाएंगे। फिर इसमें होती है रेटिकुलेट वेनेशन, यानी सिर्फ आप एक पेड़ का पत्ता देख करके बता सकते हो कि वो मोनोकॉट है या डायकॉट। समझ लो ये पत्ती है, इस पत्ती में इस प्रकार से आपकी अगर वेन्स जा रही हैं तो आपको पता लग जाएगा भैया ये डाइकॉट है। जबकि अगर ये आपकी पत्ती है, इसमें ये लाइंस जो हैं, वेन्स जो हैं, इंटरेक्ट नहीं कर रही है एक दूसरे के साथ, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रही, पैरेलली जा रही हैं, तो ये क्या हो जाएगा, मोनोकॉट हो जाएगा। It is called as parallel venation. Okay, veins जो है पैरेलली अटैच हैं और यहां पर क्या है, ये रेटिकुलेट वेनेशन है आपकी, यहां पर क्या है, इंटरसेक्ट कर जा रही हैं वेन्स और वेनलेट्स। इसके अलावा डाइकॉट जो है ये टेट्रामेरस या पेंटामेरस फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं। टेट्रा और पेंटामेरस मतलब यहां पर जो फ्लावर के पार्ट्स होंगे, जिन्हें आप फ्लोरल पार्ट्स भी कहते हैं, वो चार या पांच के मल्टीपल में होंगे। यानी आपने समझ लीजिए एक पोटैटो को देखा, आपने पोटैटो के एक फ्लावर को देखा और आपको पता लगा कि वहां पर जो आपकी, अ, सेपल्स है ना, जो पत्तियां हैं, जो फूल को कवर करके रखते हैं, वो पांच हैं। उसके अलावा आपने देखा कि यार वहां पर जो फूल की पंखुड़ियां हैं ना, वो भी पांच हैं, राइट। फिर आपने देखा यहां पर जो एंड्रोशियम है ना, जो मेल सेक्स ऑर्गन है, उसके अंदर जो स्टेमन थे वो भी पांच है। तो यहां पर चीजें किसके मल्टीपल में है, पांच के मल्टीपल में है ना, तो it is a pentamerous flower. चीजें पांच के मल्टीपल में, जैसे पांच हो सकती हैं, दस हो सकती हैं, पंद्रह हो सकती हैं, यूजुअली पांच और दस ही होती हैं जनरल केसेस में। तो अगर ये चार या पांच के मल्टीपल में है, जैसे चार के मल्टीपल में चार, आठ, बारह, यू नो यूजुअली चार या आठ ही होती है। एंड अगर फाइव के मल्टीपल में आप देखें तो पांच, दस, पंद्रह, जिसमें यूजुअली पांच या दस ही कॉमनली देखने को मिलती हैं। तो इसे कहा जाएगा डाइकॉट। चार चीजें हमने देखी या तीन चीजें हमने देखी मेजरली देखा जाए तो, कि दो कॉटिलिडन होंगे, रेटिकुलेट वेनेशन होगी और टेट्रामेरस या पेंटामेरस फ्लावर होगा तो, तो डाइकॉट। और मोनोकॉट कब होगा, सारी चीजें उल्टी कर दो, ठीक है। सिंगल तो आपका कॉटिलिडन होगा, नाम से समझ में आ रहा है, वेनेशन आपकी पैरेलल होगी और ट्राइमेरस आपका फ्लावर होगा, यानी तीन के मल्टीपल में जो है चीजें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि तीन, छह, नौ एंड सो ऑन। ओके, इस हिसाब के फ्लावर्स आपको देखने को मिलते हैं। अब ये जो Flowering Plants हैं इनमें मेल सेक्स ऑर्गन होता है और फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है। तो मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन को क्या बोलते हैं? मेल सेक्स ऑर्गन यहां पर स्टेमन होता है एंड स्टेमन जो है इसमें दो पार्ट होते हैं, एंथर और फिलामेंट। सबसे ऊपर एंथर प्रेजेंट होगा और उसके बाद फिलामेंट आपका प्रेजेंट रहेगा। एंथर के अंदर पॉलन मदर सेल होते हैं जो कि मियोसिस द्वारा रिप्रोड्यूस करके क्या बनाएंगे, आपके माइक्रोस्पोर्स बनाएंगे, जो कि फर्दर पॉलन ग्रेन बन जाते हैं। देखिए मैं यहां पर आपको बताता हूं, आपके स्टेमन का अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं then what will stamen look like. आपका स्टेमन जो है इसमें कंप्लीट दो स्ट्रक्चर होते हैं, एक आपका एंथर, इसे बाइलोब्ड एंथर कहा जाता है क्योंकि इसमें दो लोब्स प्रेजेंट होते हैं, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला। इसे हमने क्या कहा, इसे हमने बोला बाइलोब्ड एंथर।
बायलोब्ड एंथर। और इसके हर लोब के अंदर दो दो कंपार्टमेंट्स भी पाए जाते हैं, एक ये कंपार्टमेंट, एक ये कंपार्टमेंट, तो नीचे वाले के अंदर भी दो कंपार्टमेंट होंगे, एक ये कंपार्टमेंट, एक ये कंपार्टमेंट, ठीक है। ये है मेरे दोस्त आपका बायलोब्ड एंथर। और बायलोब्ड एंथर के नीचे जो डंडी है, जो स्टॉक है, इसे हम क्या बोलेंगे, जो डंडी या जो ये स्टॉक है इसे हम लोग बोलेंगे फिलामेंट, ठीक है, इसे हम लोग बोलेंगे फिलामेंट। और ये जो फिलामेंट है लंबा स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है, डंडी लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो स्टेमन के अंदर दो पार्ट्स हुए, एंथर एंड फिलामेंट, राइट। अब ये जो मेरे बंधु एंथर है यहाँ पे, इसके अंदर यहाँ पर छोटे-छोटे क्या हैं, सेल्स बनेंगे, जिन्हें आप क्या बोलते हैं, pollen grains, which is male gametophyte, जिसके अंदर मेल गैमेट प्रेजेंट होता है, यहां पर पॉलन ग्रेन्स बनेंगे। तो जब ये छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स मैंने बनाए हैं ना चार, जब ये फटेंगे तो इसके अंदर से पॉलन ग्रेन्स क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे, इसके अंदर से छोटे-छोटे पॉलन ग्रेन्स रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। तो जो यहाँ पे माइक्रोस्पोर मदर सेल है, नाम में अगर मदर सेल या मियोसाइट आ गया इसका मतलब मियोसिस करेगा, मदर सेल का मतलब है मियोसिस करने वाला सेल। तो मदर सेल मियोसिस करेगी तो चार हैप्लॉइड पॉलन ग्रेन्स बना लेगी, हैप्लॉइड पॉलन ग्रेन्स फिर रिलीज हो जाएंगे। ये है आपका स्ट्रक्चर किसका, मेल सेक्स ऑर्गन का। सिमिलरली फीमेल सेक्स ऑर्गन यहां पर प्रेजेंट रहता है, जिसे पिस्टिल बोलते हैं या कार्पल भी बोल सकते हैं, या कार्पल भी बोल सकते हैं। तो ये जो पिस्टिल और कार्पल है इसमें स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी प्रेजेंट रहती है, ठीक है। स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी प्रेजेंट रहती है और ओवरी के अंदर ओव्यूल होंगे, ये भी हम लोग बना करके देख लेते हैं। अगर मैं फीमेल की बात करूं तो यहां पर क्या है, यहां पर आपकी पिस्टिल पाई जाएगी या आपकी कार्पल पाई जाएगी। पिस्टिल या कार्पल यहां पर मौजूद है। स्टिग्मा का मतलब वो सरफेस जहां पर पॉलन आपका आकर के रिसीव होगा, राइट, पॉलन जहां पर आकर के लैंड करेगा, so it is the main landing surface. फिर नीचे जो आपकी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है that is called as style, जो नीचे एग तक ले जाएगी पॉलन ग्रेन को। तो ये रास्ता दिखाने वाली जो ट्यूब है दैट इज स्टाइल। एंड सबसे नीचे जो बल्ज्ड पार्ट है, जो सूजा हुआ पार्ट है, इसे क्या कहा जाता है, ओवरी। और इस ओवरी के नीचे क्या लगा रहता है, कुशन लगा रहता है, जिसे हम कहते हैं प्लेसेंटा, ठीक है। और इस प्लेसेंटा के ऊपर क्या प्रेजेंट रहता है, आपका एग प्रेजेंट रहता है। इस प्लेसेंटा के ऊपर आपका एग प्रेजेंट रहता है, यानी आपका ओव्यूल प्रेजेंट रहता है। So what is it? It is ovule. What is this? This is ovary. What is this? This is cushion called as placenta. What is this? This is the landing surface called as stigma. What is this long tube? This is a long tube called style. तो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी तीन मेजर पार्ट हैं आपके पिस्टिल के या कार्पल के। अब क्या होगा मेरे दोस्त, अब यहां पर आपके पॉलन ग्रेन्स अलग-अलग माध्यम से, चाहे कोई जानवर आकर के यहां पर छोड़ दे, चाहे कोई आपके हवा के थ्रू आए, चाहे वो पानी के थ्रू स्विम करके आए, अलग-अलग प्रकार से क्या हो सकता है, ये जो आपके पॉलन ग्रेन्स हैं ये यहां तक पहुंच सकते हैं।
अब क्या होता है, स्टिग्मा और पॉलन के बीच में इंटरेक्शन होती है, क्योंकि हर पॉलन को तो एग के पास पहुंचाया नहीं जा सकता, हो सकता है वो किसी दूसरे स्पीसीज का पॉलन हो, और आपको पता है due to the biological concept of species, we know that very well, जो अर्नेस्ट मेयर साहब ने कंसेप्ट दिया था कि दो अलग-अलग स्पीसीज के स्पर्म्स कंबाइन होना ओवम के साथ is not very possible, right. Same species के अंदर ही ये काम हो सकता है, तो कुछ पॉलन्स को रिजेक्ट कर दिया जाता है। और यहां पर भी जो सबसे ज्यादा डिजायर्ड पॉलन होगा ना, जो अच्छी वेरिएशंस दे पाएगा, उसको पहुंचा दिया जाता है एग तक। अब एग तक पहुंचाने के लिए क्या यहां पर जर्मिनेट होता है, पॉलन जर्मिनेट हो जाता है और बन जाती है एक पॉलन ट्यूब। यहां पर एक प्यारी सी ट्यूब बनेगी जो कि इस पॉलन ग्रेन को पहुंचा देगी आपके ओव्यूल तक, ठीक है। तो ये पॉलन ट्यूब बनी, इस पॉलन ट्यूब से क्या हुआ, आपका जो पॉलन ग्रेन है ये यहां तक पहुंच गया। अब पॉलन ग्रेन को हमने क्या बोला था, male gametophyte, male gametophyte, it's not male gamete, it's male gametophyte. हमेशा याद रखना, काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि sir pollen grain male gamete है, नहीं, अगर आप पॉलन ग्रेन की शक्ल देखें ना तो पॉलन ग्रेन आपका कैसा होता है, पॉलन ग्रेन आपका कुछ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। यहां पर एक वेजिटेटिव सेल रहता है बड़ा, इसे वीसी लिख देते हैं, या नीचे जनरेटिव सेल रहता है। ये जनरेटिव सेल दो सेल में डिवाइड हो जाता है, ओके। ये एक मेल गैमीट बनाता है और ये नीचे वाला भी एक मेल गैमीट बनाता है, नीचे वाला भी एक मेल गैमीट बनाता है। तो ये दो मेल गैमीट प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, ये दो मेल गैमीट प्रेजेंट होते हैं पॉलन ग्रेन के अंदर। तो पॉलन ग्रेन को कहा जाता है मेल गैमेटोफाइट, जबकि मेल गैमेट कहा जाता है इसे, मेल गैमेट कहा जाता है इसे। तो अब ये क्या करेगा, ये पॉलन ग्रेन यहां पर आई तो इसने दोनों मेल गैमेट यहां पर इसके अंदर रिलीज कर दिए, ठीक है। ये बात हो गई, यहां तक सबको बातें समझ में आ जानी चाहिए। एक बार मैं लेजर पॉइंटर लेकर के अपनी बातों को दोबारा से रिपीट कर देता हूं। स्टेमन यानी जो मेल सेक्स ऑर्गन है, इसके दो पार्ट हैं, फिलामेंट जो कि नीचे से कनेक्ट करेगा इसको, अ, फ्लावर के साथ, एंड आपका एंथर। ये जो एंथर है इसके अंदर चार कंपार्टमेंट्स हैं। इन कंपार्टमेंट्स में क्या होगा, microspore mother cell pollen grains में ट्रांसफॉर्म होंगे, और जब ये कंपार्टमेंट्स फट जाएंगे, जब बहुत ज्यादा पॉलन ग्रेन्स इसके अंदर आ जाएंगे तो ये कंपार्टमेंट फट जाएगा, पॉलन ग्रेन रिलीज हो जाएंगे और कहां पहुंच जाएंगे, फीमेल तक, क्योंकि ये तो उड़ सकते हैं, मोटाइल है, मतलब मोटाइल तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ उड़ सकते हैं, हवा से पानी से मूव कर सकते हैं एटलीस्ट, ये खुद नहीं मुड़ सकते, मूव कर सकते, तो इनके पास कोई फ्लैजेला वगैरह नहीं है, मूवेबल है इन द सेंस कि इनको हवा पानी या जानवर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर इस फीमेल तक पॉलन ट्यूब ग्रो हुई और यहां पर अंदर सारी की सारी चीजें जो है इन्हें ट्रांसपोर्ट कर दिया गया। ओके, यहां तक कोई पॉइंट नहीं छूटा है, दिस इज गुड। अब हम आगे बढ़ जाते हैं।
अब देखो generally each ovule has a megaspore mother cell. जैसे कि माइक्रोस्पोर मदर सेल था ना, ऐसे ओव्यूल के अंदर भी मेगास्पोर मदर सेल होता है। अब मेगास्पोर मदर सेल है या मियोसाइट है तो मियोसिस शो करेगा और चार हैप्लॉइड मेगास्पोर बनाएगा। अब चार हैप्लॉइड मेगास्पोर में से मैंने आपको जिम्नोस्पर्म में भी बताया था कि आपके तीन जो हैं वो डीजनरेट हो जाते हैं, सिर्फ एक ही आपका क्या करता है, मैच्योर होता है। इसे कहते हैं हम लोग मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। मोनोस्पोरिक मतलब मोनोस्पोर जो है, मोनोमेगास्पोर जो है, सिंगल मेगास्पोर जो है वही डेवलप करेगा और कोई डेवलप नहीं करेगा। मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट होती है। तीन डीजनरेट हो जाएंगे इन चार में से, एक ही आपका क्या करेगा, बेहतर बनेगा। तो तीन डीजनरेट हुए और एक आपका डिवाइड करेगा एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए। कैसे डिवाइड करेगा वो मैं आपको बताऊंगा। एम्ब्रियो सैक जो है इसमें कितने सेल्स होते हैं, इसमें आपके यूजुअली सात सेल्स होते हैं और आपके आठ न्यूक्लियस प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, तो आठ न्यूक्लियस कैसे, एक न्यूक्लियस तो इनिशियली था आपका मेगास्पोर के अंदर, वो बार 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 डिवाइड कर गया। ओके, कैसे डिवाइड कर गया, just have a look at that. देखो यार यहां पर क्या है, ये आपका मेगास्पोर मदर सेल है, राइट। ये क्या है, megaspore mother cell. Megaspore mother cell में क्या था, एक न्यूक्लियस था, एक सेल है एक न्यूक्लियस है। बात समझ में आ गई। ये क्या है आपका megaspore mother cell, megaspore mother cell. अब मेगास्पोर मदर सेल में क्या होगा, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होंगी। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन मतलब न्यूक्लियस डिवाइड करेगा सिर्फ, सेल वॉल नहीं बनेगी। तो क्या हुआ यहां पर, ये जो आपका सेल था मेरे बंधु, ये वैसा का वैसा रहा, सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड किए और अपोजिट पोल्स पर चले गए। तो क्या हो गया यहां पर, एक न्यूक्लियस की जगह दो न्यूक्लियस बन गए। तो इसे आप बोल दोगे दो न्यूक्लिएटेड स्टेज। भैया दो न्यूक्लिएटेड स्टेज बोल दिया ना आपने इसे, दो न्यूक्लियस बन गए और अपोजिट पोल्स के ऊपर चले गए। फिर आप इसे क्या बोलोगे, अगली स्टेज को, जहां पर दोबारा से आपकी क्या हुई, माइटोसिस हुई, तो दो न्यूक्लियस की जगह चार न्यूक्लियस आपके मौजूद हो जाएंगे। तो चार न्यूक्लियस थे, दो एक पोल पे चले गए और दो एक पोल पे चले गए। इसे आपने क्या बोल दिया, चार न्यूक्लिएटेड स्टेज, चार न्यूक्लिएटेड स्टेज आपने इसे बोला। अब ये जो चार न्यूक्लिएटेड स्टेज है ये क्या करेगी, ये भैया और आगे जाएगी और आठ न्यूक्लिएटेड स्टेज बना लेगी। तो यहां पर हम इस चीज को दोबारा दिखा देते हैं, क्या हुआ, एट न्यूक्लिएटेड स्टेज आपकी यहां पर डेवलप हो गई, एट न्यूक्लिएटेड स्टेज आपकी यहां पर बनी। तीन आपके ऊपर चले गए और तीन आपके नीचे चले गए। अब आप सोचेंगे सर तीन ऊपर तीन नीचे, तो छह ही हुए। भैया आपकी बात एकदम करेक्ट है, छह अगर हुए तो दो सेंटर पे बना दो, दो आपके सेंटर पे रहे। ठीक है, अब क्या होगा, आठ न्यूक्लियस बन गए, अब इन पे सेल वॉल आएगी, अब इन पे सेल वॉल आएगी तो ऊपर जो है आपकी सेल वॉल आई, ये एक सेल बना, ये दो सेल बने ये तीन सेल बने, ये साथ रहते हैं इकट्ठे। अगर मैं इसे बोलता हूं कि ये आपका क्या है, चलाजल एंड है, ओके, चलाजल एंड और माइक्रोपाइलर एंड होते हैं एक पर्टिकुलर, अ, एम्ब्रियो सैक के। अगर इसे ना भी हम ध्यान रखें तो भी हम ये कह सकते हैं कि तीन सेल एक जगह जो पाए जाते हैं इन्हें कहा जाता है एंटीपोडल सेल, ये एक जैसे होते हैं, एंटीपोडल्स इन्हें कहा जाता है। एंड यहां पर अगर आप देखेंगे तो दो आपके क्या हैं, सिनर्जिड सेल्स हैं। ये दो जो हैं आपके, ये क्या हैं, सिनर्जिड सेल्स हैं। सिनर्जिड सेल्स की खास बात क्या है, सिनर्जिड्स सेल की खास बात ये है कि मेरे भाई यहां पर आपको फिलीफॉर्म अपरेटस नाम के प्रोजेक्शंस देखने को मिलेंगे जो कि पॉलन ग्रेन्स को यहां तक या मेल गैमेट को यहां तक लेके आएंगे, फीमेल, अ, गैमेट तक। फीमेल गैमेट कौन सा है, ये वाला है, ये आपका मेन एग है, ये आपका फीमेल गैमेट है जहां पर आपका मेल गैमेट आकर के फ्यूज करेगा। और ये जो दो छोटे-छोटे आपके न्यूक्लियस हैं ये सेंट्रल सेल के अंदर प्रेजेंट है। सेंट्रल सेल मतलब सेंटर पे ये जो भी बचा है ये पूरा एक सेल है। ये बड़ा वाला जो है इस पूरे को क्या बोला, सेंट्रल सेल। और सेंट्रल सेल में ये जो दो छोटे-छोटे न्यूक्लियस प्रेजेंट है इन्हें क्या बोल दिया, पोलर न्यूक्लियाई बोल दिया। इन्हें क्या बोल दिया, two polar nuclei, polar nuclei इन्हें बोल दिया। ठीक है, एंटीपोडल्स हो गए आपके तीन नंबर, दो पोलर न्यूक्लियस हो गए, ओके, फीमेल गैमेट हो गया आपका एक और सिनर्जिड्स हो गए आपके दो। टोटल आप अगर न्यूक्लियस काउंट करोगे तो तीन न्यूक्लियस एंटीपोडल सेल के, दो पोलर न्यूक्लियस के, दो सिनर्जिड के, एक एग सेल का, टोटल हो गए आठ। लेकिन सेल अगर काउंट करोगे तो तीन एंटीपोडल, दो सिनर्जिड, एक आपका फीमेल गैमेट सेल और दो पोलर न्यूक्लियाई जो है एक सेंट्रल सेल के अंदर ही प्रेजेंट है, तो सात सेल आपके पाए गए। इसे कहा जाता है सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियस स्टेज, कि न्यूक्लियस तो आठ है लेकिन सेल आपके साथ ही है। ये कंडीशन आपको देखने को मिलती है। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा, अब यहां पर दो आपके देखने को मिलेंगे आपको मेल गैमेट, दो आपके मेल गैमेट देखने को मिलेंगे। एक मेल गैमेट आपका यहां पर आ जाएगा जो कि फ्यूज कर जाएगा फीमेल के साथ, राइट। तो यहां पर क्या होगी, यहां पर गैमेट की फ्यूजन हो जाएगी यहां पर, ठीक है। और एक आपका कहां पर चला जाएगा, एक आपका मेल गैमेट चला जाएगा ये दो पोलर न्यूक्लियस के पास, ओके, और यहां पर जाकर फ्यूजन कर लेगा। तो क्या क्या हो रहा है यहां पर, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट जब फ्यूज हो रहे हैं तो इसे आप क्या बोलोगे, इसे आप बोलोगे सिनगैमी। सिनगैमी मतलब आपका मेन जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो फ्यूजन होता है दैट इज सिनगैमी। तो यहां पर क्या होगा, इसके रिजल्ट से बनेगा आपके पास डिप्लॉयड जाइगोट। मेरे भैया यहां पर दो हैप्लॉइड चीजें अगर फ्यूज कर रही हैं तो डिप्लॉयड जाइगोट बनेगा ना, लेकिन यहां पे पहले ही दो पोलर न्यूक्लियस थे, दो पोलर न्यूक्लियस थे यानी हैप्लॉइड हैप्लॉइड दो सेल थे जो फ्यूज कर जाते हैं, और हैप्लॉइड मेल गैमेट आ गया, तो इसे क्या बोला, ट्रिपल फ्यूजन। तीन सेल फ्यूज हो गए ना, तो जो चीज बनेगी वो भी ट्रिप्लॉइड बनेगी।
जो चीज बनेगी वो भी ट्रिप्लॉइड बनेगी। तो ट्रिप्लॉइड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस यहां पर बनता है और ये जो सेंट्रल सेल हम जिसे बोल रहे थे वो प्राइमरी एंडोस्पर्मिक सेल कहलाने लग जाता है। अब सिनगैमी और ट्रिपल फ्यूजन दो तरीके की फ्यूजन होती हैं, दो तरीके की फर्टिलाइजेशन होती हैं, इसीलिए इसे हमने क्या बोला, इस पूरे के पूरे प्रोसेस को हमने डबल फर्टिलाइजेशन बोल करके संबोधित कर दिया। ये हमारा काम यहां पर हो जाता है, ये बात है। अब यही पढ़ना है हमें, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अब हम सिर्फ यही पढ़ेंगे। अब आप देखिए क्या लिखा हुआ है, एम्ब्रियो सैक जो है इसमें तीन सेल का तो एग अपरेटस है, तीन सेल का एग, एग, एग अपरेटस मतलब दो सिनर्जिड और एक एग, एक फीमेल गैमेट, उसे एग अपरेटस बोला, तीनों सेल को मिला करके। तो वन आपका एग सेल हो गया यहाँ पर, दो सिनर्जिड हो गए, सेम बात लिखी हुई है। तीन आपके एंटीपोडल हैं और दो पोलर न्यूक्लियस हैं, तो टोटल आठ न्यूक्लियस हो गए, मानते हो, मानना ही पड़ेगा, ठीक है। पोलर न्यूक्लियस जो है ये फ्यूज होकर डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लेते हैं, और ये जो डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस है ये मेल गैमेट के साथ, हैप्लॉइड मेल गैमेट के साथ फ्यूज करके ट्रिप्लॉइड पेन बना लेता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बना लेता है। तो जब पॉलिनेशन होगी तो पॉलन ग्रेन्स को इस एम्ब्रियो सैक तक पहुंचाया जाएगा। पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पर आपके जाकर जर्मिनेट हो जाते हैं, पॉलन ट्यूब्स ग्रो करती हैं और आपके स्टाइल से होती हुई ये ओव्यूल तक पहुंच जाती हैं। फिर वहां पर क्या होता है, एम्ब्रियो सैक तक आपके मेल गैमेट्स को पहुंचा दिया जाता है, जहां पर मेल गैमेट्स को छोड़ दिया जाता है। एक आपका मेल गैमेट एग सेल के साथ आपका फ्यूज करेगा, मेल गैमेट और एग यानी एग और स्पर्म फ्यूज कर रहे हैं तो क्या बनेगा, जाइगोट। सिनगैमी होगी, जाइगोट बनेगा। जबकि आपका दूसरा जो मेल गैमेट है ये डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, जो पोलर न्यूक्लियस ने फ्यूज होकर के डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस बना लिया था, ये बनाएगा ट्रिप्लॉइड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्योंकि यहां पर दो प्रकार की फ्यूजन हो रही है, सिनगैमी और आपकी ट्रिपल फ्यूजन, तो इसीलिए डबल फर्टिलाइजेशन इसे बोला जाता है, जो कि एक यूनिक फीचर है एंजियोस्पर्म का। जाइगोट जो है ये आगे आपका डेवलप होकर के क्या बना लेगा, एम्ब्रियो बना लेगा, यानी एक सिंगल सेल जो जाइगोट है डिप्लॉइड, ये आगे चल के और सेल्स बनाएगा और पूरे के पूरे एम्ब्रियो को बना लेगा। जबकि ये जो आपका पेन है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, ये आगे चल के क्या बनाएगा, एंडोस्पर्म बना लेगा और ये नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। एंडोस्पर्म मतलब जब सेल डिवीजन होता है तो खाने पीने का सामान चाहिए, वो जो खाने पीने का पदार्थ है, वो जो नरिशमेंट है, ये कौन प्रोवाइड करेगा, ये आपका पेन से जो एंडोस्पर्म बना है वो प्रदान करेगा। तो एग सेल का फ्यूजन हो गया और आपके, अ, पोलर न्यूक्लियस का फ्यूजन हो गया मेल गैमेट के साथ, दोनों सिनर्जिड बच गए और तीन एंटीपोडल बच गए। तो ये जो सिनर्जिड बचे हुए रहते हैं और जो एंटीपोडल बचे रहते हैं ये डीजनरेट हो जाते हैं, इनकी किसी चीज में कन्वर्जन नहीं हो रही। तो ओव्यूल्स जो थे ये आपके फ्यूजन के बाद सीड में कन्वर्ट हो जाएंगे और ओवरीज जो थी जिसने ओव्यूल को कवर कर रखा था ये फ्रूट में कन्वर्ट हो गई। दोनों ही चीजें जो है आपकी बन गई यहाँ पर। जिम्नोस्पर्म में फ्रूट नहीं बन रहा था, सिर्फ और सिर्फ सीड बन रहा था, इसीलिए वहां पर नेकेड सीड थे। ये आपके डाइकॉट और मोनोकॉट के कुछ एग्जांपल्स हैं which are given in NCERT, you can note them up.
ठीक है, अगर पहचानने के लिए आ जाए इमेज तो आप आसानी से देख करके पहचान सकते हैं। यह आपका मेन, अ, स्लाइड है जिसमें सारी की सारी चीजें आपकी लिखी हुई हैं। Now by laser pointer let us understand what is happening. Already हम ये सारी बातें हाथ से बनाकर देख चुके हैं, बट एक बार फिर देख लेते हैं। ये आपका फिलामेंट है, ये एंथर यानी किसका स्ट्रक्चर है, स्टेमन का स्ट्रक्चर है। एंथर के अंदर आप देख सकते हैं जो माइक्रोस्पोरेंजियम है, इसमें छोटे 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 माइक्रोस्पोर्स बन रहे हैं। ये माइक्रोस्पोर्स जो हैं ये आगे चल के डिहाइड्रेट हो जाएंगे और किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, पॉलन ग्रेन के अंदर। पॉलन ग्रेन इसे हम बोलने लगे। पॉलन ग्रेन में आपके दो गैमेट प्रेजेंट होंगे, ठीक है। अब देखो ये फीमेल है, फीमेल के अंदर आपके ऊपर तीन समझ लो एंटीपोडल्स हैं, सेंटर पे दो आपके पोलर न्यूक्लियस प्रेजेंट है, नीचे सिनर्जिड और एग है। यहां पर आपके दो मेल गैमेट आ चुके हैं मेरे दोस्त, यानी पॉलिनेशन हो चुकी है। तो क्या होगा, ये जो फीमेल थी इसके अंदर मेगास्पोर मदर सेल था, इसने फ्री न्यूक्लियर डिवीजन किया, आठ न्यूक्लियस बने और आपके आठ न्यूक्लियस यहां पर प्रेजेंट है एम्ब्रियो सैक के अंदर। दो मेल गैमेट आए, तो एक मेल गैमेट यहां पर फ्यूज करेगा इस डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, एक मेल गैमेट फ्यूज करेगा यहां पर एग के साथ। तो जब यहां पर फ्यूजन होगी तो तीन सेल्स फ्यूज हो रहे हैं, ट्रिपल फ्यूजन इसे बोला जाएगा। यहां पर फ्यूजन होगी एग और स्पर्म की, तो इसे क्या बोला जाएगा, फर्टिलाइजेशन या सिनगैमी बोला जाएगा। जब सिनगैमी होगी तो जाइगोट बनेगा जिससे एम्ब्रियो बनेगा, और यहां पर जो फ्यूजन होगी इससे पेन बनेगा, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जिससे आगे चल के एंडोस्पर्म बनेगा और पूरी की पूरी प्लांट बॉडी तैयार हो जाएगी। ये आपका एंजियोस्पर्म है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। मैं दोबारा से इस टॉपिक को आपको पढ़ाऊंगा एक दो दिन के अंदर, लेकिन sexual reproduction of flowering plant वाले टॉपिक को इनकॉर्पोरेट करके, जिससे साथ-साथ आपके दो टॉपिक्स कंप्लीट हो जाए। तो दोस्तों अगर आप हमारे पेड बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी इंडिविजुअली पढ़ना चाहते हैं या कंबाइंड वे में पढ़ना चाहते हैं, we are always there for you. Please go in the description, वहां पर आपको सारे के सारे लिंक्स मिल जाएंगे। आप अपना मनचाहा कोर्स परचेज कर सकते हैं। और कल परसों के अंदर, मैं बीच में थोड़ा सा बिजी हो गया था टेस्ट सीरीज को लेकर के, कल परसों के अंदर आपकी टेस्ट सीरीज भी लॉन्च हो जाएगी। Chapter wise, part wise, full wise, full syllabus wise सारी टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी। तो मार्क्स अप लर्निंग ऐप को यार इंस्टॉल कर लीजिए, बिकॉज ये एप्लीकेशन आप लोगों को काफी कुछ प्रोवाइड करती है at a very affordable cost. दस रुपए से हमारे जो क्वेश्चन बैंक्स है वो स्टार्ट हो जाते हैं and up to hundred rupees, one fifty rupees हमारे क्वेश्चन बैंक्स की कॉस्ट रहती है। आप चाहें तो इन्हें परचेज कर सकते हैं, so that you can't waste more of your time rather than scrolling Facebook और व्हाट्सएप और Instagram. You can just scroll the Marks Up Learning application and ultimately आप अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। एंड अदर देन दैट, अब सिंस ये चैप्टर खत्म होने वाला है, सिर्फ ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन बचा है, तो आप मार्क्स अप लर्निंग ऐप नाम के Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप इस चैनल को ज्वाइन करेंगे तो नीचे आपको मेरे नोट्स जो है मिल जाएंगे, हस्तलिखित Handwritten Notes जिनसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये नोट्स आपको सारे के सारे अवेलेबल करा दिए जाएंगे। So thank you so much guys for watching this video up. I surely be catching you up in the next video. तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय। जुकाम थोड़ी हो रखी थी तो I hope you have beared my voice very well. और एक दो दिन यार ऐसी ही रहेगी, जुकाम में थोड़ा नाक बंद हो रखा है मेरा, तो थोड़ी ऐसे <laughs> बजिंग आवाज़ आ सकती है आपको बीच में, but, uh, I hope it was fine. I have you know kept my levels up कि मैं अच्छी आवाज़ में यहाँ पर बात कर पाऊँ, लेकिन थोड़ा बहुत हो ही जाता है भाई बीच में। तो thank you so much for bearing that also and will surely catch you up in alternation of generation, जहां ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। बहुत रटने वाला चैप्टर था। एनिमल किंगडम तब भी ठीक है, प्लांट किंगडम बहुत रटने वाला चैप्टर था, इसलिए बहुत आराम से इसको मैंने किया है। एनिमल किंगडम यूं निकाल देंगे और मॉर्फोलॉजी एनाटॉमी फिर बीच बीच में करेंगे। कोई प्रैक्टिकल यूनिट उठाऊंगा अब मैं जिसमें पढ़ाने में मजा आए, जैसे plant physio, animal physio, genetics, ecology, जिसको पढ़ाने में मजा आए, अच्छा लगे थोड़ा। अब रटने वाली यूनिट एक हो चुकी है, so I try my level best की एक अच्छी यूनिट को मैं उठाऊं, उसको कंप्लीट करूं। तो एक बार यार पेड कोर्सेज को ज़रूर देख लेना और टेस्ट सीरीज भी आने वाली है तो उसके लिए भी तैयार रहना। Bye bye, take care, lots of love, जय हिंद।